दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति जवाब दें, शिक्षा मंत्री जवाब दें और आदरणीय प्रधानमंत्री जवाब दें, किसी प्रोफेसर को नौकरी से निकालने की वजह क्या है? मेरे प्रिंसिपल का आरएसएस से क्या रिश्ता है? क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में पैसा लेकर नौकरी दी जा रही है? क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में आरएसएस की शाखाओं से लोग भर्ती किए जा रहे हैं? मुझे ये बताए, दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन बताए, मेरे विश्व मेरे कॉलेज की सिलेक्शन कमेटी के लोग मुझे जवाब दें कि कौन सी ऐसी पात्रता थी जो हम पूरी नहीं की। मैंने आज अपना गोल्ड मेडल का जो मेरिट सर्टिफिकेट इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने दिया उसको भी पब्लिक कर दिया। तुम्हें कमजोर कड़ी मिली नौकरी छीनना छीन लिए, तुम मेरा हुनर कैसे छीनोगे? विश्वविद्यालय गुलाम और डरा हुआ ऋणविहीन टीचर मुर्दा नागरिक पैदा करता है। नौकरी छीनिए, हौसला थोड़ी छीनेंगे। ये मुद्दा बहुत दूर तक जाएगा।
हाँ। मैं अब यही कहूँगा कि पहले तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं आगे के भविष्य के लिए। अभी तक जो हुआ उसको भूल करके और उसको भुला करके आगे क्या प्रोग्राम है, जो हुआ है, लक्ष्मण यादव का मुखर बोलना, लक्ष्मण यादव का अंबेडकर पे, फूले पे, कबीर पे, नानक रैदास की विचारधारा को आगे बढ़ाना, उसी प्रकार का स्टूडेंट, उसी प्रकार का जमात तैयार करना, ये भारी पड़ा है।
बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोगों की वजह से ये मुद्दा बहुत दूर तक जाएगा।
हाँ।
और अभी तो जिस लड़ाई को हम लड़ रहे थे उस लिहाज से तो ये शुरुआत है।
हम्म।
हम प्रोफेसर रतन लाल के घर पर खड़े हैं और हम जानते हैं कि इनको कितना झेलना पड़ा। प्रोफेसर सूरज मंडल हैं, जितने भी लोग हैं न्याय पसंद हैं, संविधान के लिए लड़ते हैं, सामाजिक न्याय की बात करते हैं, उन सारे लोगों को टारगेट किया जा रहा है। तो उसी कड़ी में हमारा नंबर अब आया। फिलहाल अब मैं इस पूरे मामले को दो तरह से देख रहा हूँ, दो एंगल है इसका। पहला ये है कि हम लोग दरअसल आज यहाँ तक पहुँचे हैं तो इन विश्वविद्यालयों की बदौलत ही पहुँचे हैं। अगर इलाहाबाद विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय न होता तो मैं यहाँ नहीं होता। मेरे जैसे भारत में संविधान और मंडल कमीशन न होता तो हम यहाँ नहीं होते। तो इन सबको, इन सब ने मिलकर हमें बनाया है, तो हम इन्हें सामने अपने बर्बाद होते देख रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं कि जिन जिन चीज़ों की वजह से हम बने वो बर्बाद हो रही तो दुख है हमें।
हम्म। हम्म।
वो बर्बाद कैसे हो रही है? मुझे नौकरी नहीं मिली, एक सवाल मेरा है, उसके लिए मैं यही कहूँगा कि मुझे ये बताए, दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन बताए, मेरे विश्व मेरे कॉलेज की सिलेक्शन कमेटी के लोग मुझे जवाब दें कि कौन सी ऐसी पात्रता थी जो हम पूरी नहीं किए।
हम्म। हम्म।
चौदह साल उसी कॉलेज में पढ़ाया, एपीआई स्कोर सौ में छियानवे है, मैंने पब्लिक कर दिया, सब कुछ पब्लिक कर दिया।
हम्म। हम्म।
मैंने आज अपना गोल्ड मेडल का जो मेरिट सर्टिफिकेट इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने दिया उसको भी पब्लिक कर दिया।
हम्म।
अब जरा department, college administration, university administration, और अगर समय मिल जाए तो शिक्षा मंत्रालय और आदरणीय प्रधानमंत्री जी भी इसमें थोड़ा इंटरेस्ट ले लें।
हम्म।
दिल्ली विश्वविद्यालय का मामला है, क्या एक दिल्ली विश्वविद्यालय के चौदह साल से पढ़ाने वाले व्यक्ति को ये नहीं बताया जाना चाहिए कि आप क्यों निकाल रहे हैं, क्या वजह थी?
बिल्कुल।
क्या मेरिट पर सिलेक्शन हुआ? नहीं हुआ, क्योंकि मेरिट में तो मुझसे ऊपर कोई था ही नहीं, जितने लोग सिलेक्शन कमेटी में थे। मेरा इंटरव्यू वो लोग कह रहे हैं सबसे अच्छा हुआ।
फिर कौन सी वजह थी जिसकी वजह से आपने मेरी जगह किसी बहुत कम एपीआई वाले को रखा है, जिसका पचास या पचपन है? मेरी जगह जिनको रखा है उनका एक्सपीरियंस मुझसे बहुत कम है, शोध लेख मुझसे बहुत कम है। फिर क्या वजह क्या है, असल वजह क्या है?
वजह क्या?
और ये बहुत बड़ा सवाल है। इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि यहीं से वो दूसरा सवाल जुड़ता है कि अगर वजह मेरिट नहीं है, अगर वजह एकेडमिक कोई नहीं है, तो इसका मतलब वजह कुछ और है। और अगर वजह कुछ और है तो पहली बात कि विश्वविद्यालय प्रशासन बताए कि वो वजह क्या है, खुल करके बताए। और अगर ये वजह कुछ और है तब ये पूरे देश के लिए खतरा है। मैं तो विश्वविद्यालय में हिंदू कॉलेज में हम लोग खड़े हैं, यहाँ हमारा एक साथी जब निकाला गया तो वो आत्महत्या कर लिया। कौन जा रहा है पूछने उसके घर में कि उसके घर वालों की क्या बीत रही है?
क्या स्थिति है?
जितने लोग यहाँ से निकाले गए सैकड़ों की तादाद में निकाले गए। बस होता ही है साहब कि वो बोलते नहीं है, क्योंकि अगर निकाले जाने के बाद बोल देंगे तो अगली बार कहीं मौका ही खत्म हो जाएगा।
बोलते नहीं।
तो इसलिए सब लोग चुप बैठे हैं। लेकिन आपने परिवार बर्बाद कर दिए, आपने लोगों का करियर बर्बाद कर दिया। पंद्रह साल बीस साल लोग निकाले जाने के बाद कोई करियर कहीं नहीं जा सकता, कोई कुछ कर ही नहीं सकता।
बिल्कुल।
इसलिए वो सारे लोग नहीं बोले तो इन्हें लगा था कि हम भी नहीं बोलेंगे। भाई हमें तो इसी इलाहाबाद विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय, मेरे साहित्य लिटरेचर किताबों ने हमें यही सिखाया कि आप सत्य के साथ खड़ा होना, आप अन्याय के खिलाफ खड़े होइएगा। आप जब कक्षा में जाइए तो मेरे गुरुओं ने मुझे सिखाया था कि आप रीढ़ वाले नागरिक पैदा करेंगे, आप सच और न्याय का पक्ष देने वाले विद्यार्थी पैदा करेंगे। तो वहां पर हम सच, न्याय और संविधान की बात करें और जब हमारे ऊपर हमला हो तो हम चुप हो जाएं, ये तो ठीक नहीं था। हम जानते हुए कि इसके बाद हमारा करियर बर्बाद कर दिया जाएगा, इसके बाद कोई हमें नौकरी नहीं देगा, फिर भी आज के तारीख में अगर सब खामोश रहे तो फिर बोलेगा कौन? इसलिए हमें तो बोलना पड़ेगा।
हम्म, बड़ी बात है। बिल्कुल।
ये जानते हुए भी कि हमको जब अपने मेरिट से नौकरी लेनी थी तो मेरिट से नौकरी ली, साढ़े इक्कीस साल में ले ली। टॉप किया यूनिवर्सिटी तो अपनी मेरिट से कर ली, पीएचडी, रिसर्च पब्लिकेशन सब कुछ मेरा मेरिट पे हो गया। तुम्हें कमजोर कड़ी मिली नौकरी छीनना छीन लिए, तुम मेरा हुनर कैसे छीनोगे? मेरी डिग्रियां, मेरी काबिलियत, मैं तुमने मेरी कक्षा छीनी, मैं अपने घर में बैठकर वहां से विद्यार्थियों को पढ़ा लूंगा, मैं वहां से संविधान की बात करूंगा, साहित्य की बात करूंगा, वो तो नहीं छीन सकते। सवाल इस बात का है कि तुम विश्वविद्यालय को बर्बाद कर रहे हो अपना। अब मेरे कुछ सवाल हैं, अब ये लंबी बातचीत की बजाय पूरे देश के लोगों से एक अपील है। मेरे सिलेक्शन कमेटी में जितने लोग बैठे थे उनके बारे में अब, अब तो चुनाव कहीं नहीं है ना देश में, जो ईडी, सीबीआई, एनआईए सब इस समय खाली होगी, तो उसको जरा दिल्ली विश्वविद्यालय में भेजे जरा जांच करें कि कितने लोग संघ की शाखाओं में जाते हैं।
हम्म।
मेरे प्रिंसिपल का आरएसएस से क्या रिश्ता है?
हम्म।
मैं मैं बुरा नहीं मान रहा हूं, वो आरएसएस के हो सकते हैं, लेकिन अगर वो आरएसएस के हो करके किसी कॉलेज के प्रिंसिपल रजिस्ट्रार हो सकते हैं तो मैं किसी अलग विचार का होकर के असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
टीवी पर बैठ करके यहाँ के प्रोफेसर जहर बोल सकते हैं, एक विचारधारा का पालन पोषण कर सकते हैं, तो लक्ष्मण यादव संविधान की बात नहीं कर सकता। तो पहला सवाल मेरा ये है, जरा जांच करके बताया जाए कि कौन-कौन दिल्ली विश्वविद्यालय के ऐसे प्रोफेसर हैं जो आरएसएस की शाखाओं में जाते हैं, कितने प्रोफेसर ऐसे हैं जिनके रिश्तेदारों को नौकरी दी गई है, कितने लोग ऐसे हैं जिनको कम मेरिट पर नौकरी दी गई है, क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में पैसा लेकर नौकरी दी जा रही है, क्या दिल्ली विश्वविद्यालय में आरएसएस की शाखाओं से लोग भर्ती किए जा रहे हैं। ये तो लोग दिल्ली विश्वविद्यालय के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, साख दाव पर है इस विश्वविद्यालय की, और हमारा ये विश्वविद्यालय है, मुझे चिंता है अपने विश्वविद्यालय की, इसलिए आज कुलपति को सामने आकर इसका जवाब देना चाहिए कि नहीं, ये देखो प्रमाण, हमने कभी किसी को पैसा लेकर नौकरी नहीं दी, ये प्रमाण है कि कोई आरएसएस का कैडर नहीं भरा जा रहा। और भाई आज जितने लोग नौकरी कर रहे हैं आरएसएस वाले, इसमें अधिकांश लोग तो नौकरी में तब आए होंगे जब congress की सरकार थी।
हम्म, बड़ी बात है।
तो विश्वविद्यालय में नौकरी मेरिट से होती है, इंटरव्यू से होता है, आपके लिखने पढ़ने और एकेडमिक काम करने से होता है।
हम्म। काम करने से
विचारधारा देखकर न नौकरी ली जाती है, न किसी की नौकरी छीनी जाती है।
हम्म।
और कबूल करिए कि आपने लक्ष्मण यादव की नौकरी कर विचारधारा के नाम पर छीनी है, तो ये विश्वविद्यालय को बर्बाद करना है कि नहीं है।
हम्म।
आखिर मैं केवल इतना कहूंगा कि मैं तो बोल रहा था, बहुत सारे लोग वो मारे गए जो चुप थे, उनको भी नहीं, और बहुत सारे तो हमारे ऐसे लोग थे जो उधर से शाखा में चले गए कि परमानेंट हो जाएंगे, उनका भी नहीं हो रहा है।
जो चुप थे। उनका भी नहीं हो रहा।
तो इसलिए विश्वविद्यालय गुलाम और डरा हुआ ऋणविहीन टीचर मुर्दा नागरिक पैदा करता है, और विश्वविद्यालय बर्बाद हो गए तो देश बर्बाद हो जाएगा।
हम्म।
मैं विश्वविद्यालय में हूं, मैं देख रहा हूं कि बर्बादी सामने है। इसी विश्वविद्यालय में यज्ञ होते हैं, इसी विश्वविद्यालय में गौशाला खुल रही है, इसी विश्वविद्यालय में मंदिर पर कार्यक्रम हो रहे हैं, इसी विश्वविद्यालय में एक विचारधारा के लिए परेड करते हैं, तो उससे विश्वविद्यालय का माहौल खराब नहीं होगा।
आर एस एस
हम संविधान की बात करते हैं तो कैसे खराब होगा? मैं फिर से जाते आते कह रहा हूं, दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति जवाब दें, शिक्षा मंत्री जवाब दें और आदरणीय प्रधानमंत्री जवाब दें, किसी प्रोफेसर को नौकरी से निकालने की वजह क्या है, ये वजह मैं जानना चाहता हूं।
हम्म, हम्म।
और उस ठोस वजह को जब तक मुझे नहीं पता चलेगा, करियर का कुर्बान होगा ना, नौकरी छीनिए, हौसला थोड़ी छीनेंगे, लड़ेंगे। और अब इस पूरी लड़ाई को जन आंदोलन बनाने की कोशिश करेंगे। हम पूरे देश के लोगों से ये अपील करते हैं, आप सब मुल्क के हुक्मरानों के नाम चिट्ठी लिखिए, आप सब राष्ट्रपति के नाम चिट्ठी लिखकर सवाल पूछिए कि विश्वविद्यालयों को बर्बाद क्यों किया जा रहा है। और इस शिक्षा बर्बाद हो गई ना, ये सारे प्राइवेट हाथों में बेचे जा रहे हैं, ठेके पर प्रोफेसर रखे जा रहे हैं, ठेके पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय की फीस बढ़ाई गई, विद्यार्थी आंदोलन के तो जेल में है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती वाले मामले में लोगों ने आंदोलन किया तो उनके ऊपर लाठी चल रही है। शिक्षा बचाओ, विश्वविद्यालय को बचाओ। अगर शिक्षा और विश्वविद्यालय नहीं बचेंगे तो गरीब, कमजोर, मजलूम, दलित, पिछड़े आदिवासी घरों के हम पहली पीढ़ी के लोग थे, यहाँ तक आए, आगे फिर आने वाले दरवाजे बंद हो रहे हैं।
पहली पीढ़ी।
इसलिए एक बड़े आंदोलन की अपील मैं देश के लोगों से कर रहा हूँ। ये लड़ाई जारी रहेगी और आगे हम इस लड़ाई को लड़ते रहेंगे। बहुत धन्यवाद आपका।
ये जो पूरा प्रकरण हुआ है, जिस प्रकार से आप पहले दिन से इसको देख रहे हैं, लक्ष्मण यादव को तो शायद मैं व्यक्तिगत रूप से काफ़ी लंबे समय से भी जानता हूँ उनको। अ, उनको लगता है, आपको लगता है कि ये मुखर होके बोलना, जाति पर बोलना, मनुवाद पर बोलना, पूरा मतलब एक तरीके से देश भर में एक बड़ी फैन फॉलोइंग हो जाना, नुकसान का हुआ उससे?
जी बिल्कुल, ये देखिए, और ये पहली बार नहीं है। दिल्ली विश्वविद्यालय में जितनी भी इस तरीके की वॉइसेज हैं जो इस देश के हुक्मरानों को असहज करती हैं, bjp को असहज करती रही, आरएसएस को असहज जो लोग करते रहे, उन तमाम लोगों पर हमले हो रहे हैं। हमने पिछले साल प्रोफेसर रतन लाल के ऊपर देखा कि किस तरीके का टारगेट करके निशाना बनाया गया। उसके बाद रितु सिंह का केस देखा, आप डॉक्टर लक्ष्मण यादव को देख लीजिए। ये दरअसल एकेडमिक्स का मामला नहीं है। जिस बात को लेकर के डॉक्टर लक्ष्मण यादव देश भर के अलग-अलग हिस्सों में जा रहे हैं, जिस तरीके की सामाजिक न्याय की वो बात कर रहे हैं, जिन पिछड़ों के वो हक और हुकूक की आवाज को बुलंद कर रहे हैं, जो दलित तबके के साथ जो अन्याय हो रहा उसके खिलाफ जो लड़ाई सड़कों पर वो लड़ते हैं, किताब की लड़ाई और जो एकेडमिक्स और क्लासरूम की जो लड़ाई वो तो एक है ही, लेकिन उसके साथ साथ सड़क से लेकर के पार्लियामेंट स्ट्रीट तक जो पूरी की पूरी लड़ाई डॉक्टर लक्ष्मण यादव और इस तरीके की आवाजें हम लोग लगातार उठाते रहे हैं, उसी का खामियाजा हम लोगों को आज की तारीख में उठाना पड़ रहा है। और ये और कुछ नहीं है, हम सब लोग बहुत अच्छे से वाकिफ है उनकी मेरिट से, उनकी काबिलियत से, लेकिन काबिलियत देख करके नौकरी देने की परंपरा इस विश्वविद्यालय में बहुत पहले खत्म हो चुकी है। अभी जिस तरीके की परंपरा है उसमें हम देख रहे हैं कि एक खास पॉलिटिकल पार्टी के लोगों को ही प्रमोट किया जा रहा है और हम जो लोग उनसे इत्तेफाक नहीं रखते हैं उनको चुन चुन करके निशाना बनाया जा रहा है।
निशान।
नहीं देखिए, सबसे पहले जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके संदर्भ में बताऊं कि जो डिस्प्लेसमेंट बहुत गंभीर मसला है। वर्तमान नियुक्ति प्रक्रिया जो चल रही है इसकी अगर पृष्ठभूमि में जाए तो एक बड़ी लंबी इसके लिए आंदोलन हुई थी, बहुत जद्दोजहद के बाद नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हुई थी और इस उम्मीद के साथ शुरू हुई थी कि यहाँ पर जितने लोग पढ़ा रहे हैं, लंबे दिनों से पढ़ा रहे हैं, सभी का परमानेंट नियुक्ति इंटरव्यू के थ्रू होगा, ऐसा कहा गया था। चूँकि मैं इस विश्वविद्यालय का एक टीचर हूँ और टीचर एक्टिविस्ट भी हूँ और मैं डूटा में इलेक्टेड था 2021 से लेके 23 में इलेक्टेड था, इंडिपेंडेंट टीचर फ्रंट का मैं फॉर सोशल जस्टिस का कन्वेनर भी हूँ। तो हमने इस मुद्दे को लेके सभी तमाम टीचर्स ग्रुप ने सपोर्ट किया था 2021 के डूटा को, क्योंकि हम चाहते हैं कि अस्थायी प्रक्रिया के माध्यम से सभी लोगों की नियुक्ति प्रक्रिया हो। लेकिन जिस तरीके से नियुक्ति प्रक्रिया जारी है, जिस तरह से वंचित जमात के लोग की अनदेखी की जा रही है, हक और हकूक छीना जा रहा है, और ख़ासकर ऐसे लोगों को जो कि एक आवाज़ है, एक स्वर है, जो सोशल जस्टिस फ्रेटर्निटी को बिलोंग करते हैं, और ये विश्वविद्यालय अपने पूरे स्थापना दिवस के शताब्दी वर्ष मना रही है, और तब ऐसे लोगों को, और कहा जा रहा है कि सामाजिक न्याय के हर दूसरे दिन यूनिवर्सिटी में सम्मेलन हो रहे हैं, सेमिनार हो रहे हैं, बुके दिए जा रहे हैं, फूल बांटे जा रहे हैं, और अधिकारी से लेकर तमाम विश्वविद्यालय के बड़े बड़े जो नामचीन जो नेतागण हैं मौजूद हो रहे हैं। तब ये सवाल खड़ा उत्पन्न हो जाता है कि सामाजिक न्याय सिर्फ बुके देने से होगा, फूल देने से होगा, कि वाकई जो उस समाज से आने वाले लोग के हक और हकूक से देना होगा। लक्ष्मण जी के बारे में बता दूं, ये सिर्फ दिल्ली विश्वविद्यालय के एक आम शिक्षक नहीं है, ये एब्जॉर्प्शन आंदोलन के बहुत बड़े एक सिपाही थे, बहुत बड़े कार्यकर्ता थे, बहुत बड़े चेहरा थे। इनको बेदखल कर दिया गया। अब आर्ट्स फैकल्टी के सामने जाके देखें, ऋतु जो पिछले सौ दिन से अधिक धरने पर बैठी है, वो क्यों बैठी है? क्योंकि वो बहुत बड़े नेता उभर रही थी। तो जो दलित समाज से, वंचित जमात से जो नेता पैदा होंगे उनको ख़त्म कर देंगे, ऐसा नहीं होगा। तो इसी संविधान के माध्यम से, इसी संघर्ष के माध्यम से, लोकतांत्रिक और संवैधानिक प्रक्रिया के माध्यम से हम अपनी आवाज़ को बुलंद करेंगे और हक की लड़ाई को अंजाम तक लेके जाएंगे, ऐसा मैं मानता हूँ।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।